तो हम प्रियम्बल पर फिर चर्चा करते हैं। जो प्रियम्बल में अभी तक हमने शब्द समझे, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए।
हम्म। हम्म।
जो लोकतंत्रात्मक गणराज्य शब्द है ना, ये बहुत ही खतरनाक है हमारे लिए। लोकतंत्र का मतलब है कि जनता सीधे तौर पर अपना प्रतिनिधि चुन सकती है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। जनता पहले चुनेगी किसको? विधायक को, एमएलए को।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जनता के पास कोई ताकत नहीं।
हम्म।
फिर जनता यानी अपना मुख्यमंत्री नहीं चुन सकती, जनता अपना प्रधानमंत्री नहीं चुन सकती, जनता अपना राष्ट्रपति भी नहीं चुन सकती।
हाँ।
तो लोकतंत्र किस बात का है? क्या विधायक और सांसदों को चुनने का लोकतंत्र है?
हम्म।
यानी हम अपना राष्ट्रपति नहीं चुन सकते सीधे तौर पर, हम अपना प्रधानमंत्री नहीं चुन सकते, हम अपना मुख्यमंत्री नहीं चुन सकते।
हम्म।
अब इसमें एक और बात समझने वाली है, जैसे ही हमने किसी को अपना विधायक चुन लिया या सांसद चुन लिया, विधायक चुन लिया, मतदाता हैं हम, वोटर हैं, हमारी शक्ति खत्म, हम उसके बाद कुछ नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
वो विधायक चुन के पहुंच गया, जिस पार्टी के पास पहुंच गया, अब उसकी ताकत खत्म हो जाएगी।
हम्म।
जैसे ही उसने मुख्यमंत्री को चुन लिया कि फलां मुख्यमंत्री होगा, उसके बाद विधायक की कोई औकात नहीं, वो छोड़ के भी नहीं जा सकता।
हम्म।
जाएगा तो उसकी सदस्यता खत्म हो जाएगी, और जाए तो दस परसेंट लोगों को साथ में लेके जाए, तो यानी वहाँ वो अपनी आवाज़ बुलंद करना चाहे तो वो भी अपनी आवाज़ नहीं उठा सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसे पार्टी का जो डिसिप्लिन है उसके अकॉर्डेंस काम कर, उसको फॉलो करना पड़ेगा।
उसको फॉलो करना पड़ेगा।
तो यानी जो विधायक है वो पार्टी का गुलाम बन जाता है, सांसद है वो पार्टी का गुलाम बन जाता है। यानी ये कैसी डेमोक्रेसी है जहां हम अपना सीधे तौर पर मंत्री नहीं चुन सकते। भाई जैसे हम सांसद और विधायक का चुनाव करते हैं, मंत्री का तो चुनाव नहीं होता।
हम्म।
मंत्री नहीं चुन सकते, मुख्यमंत्री नहीं चुन सकते, प्रधानमंत्री नहीं चुन सकते, राष्ट्रपति नहीं चुन सक, चुन सकते। तो ये डेमोक्रेसी कैसी है? ये डेमोक्रेसी नहीं, ये स्यूडो डेमोक्रेसी है। ये छद्म आवरण है, छद्म आवरण चढ़ा रखा है डेमोक्रेसी का, बल्कि ये संसदीय तंत्र है। संसदीय तंत्र बहुत ही खतरनाक होता है, घातक होता है। जो बहुमत में होता है वो किसी की भी ऐसी तैसी कर सकता है, किसी भी वर्ग को कुचल सकता है, मरवा सकता है, कत्लेआम करवा सकता है, किसी भी वर्ग को चाहे तो बहुत बड़ी फायदा पहुंचा सकता है।
हम्म।
अभी देख लीजिए, नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने देश के जितने भी संस्थान बेचे, यानी जो सरकारी संस्थान थे उनका निजीकरण किया।
हम्म। हम्म।
दो बेचने वाले अंबानी और दो बेचने वाले यानी मोदी और अमित शाह, और दो ही खरीदार अंबानी और अडानी।
हम्म। हम्म।
उनको पता ही नहीं चला नीलामी कैसे हुई और इनके पास इतना धन कहाँ से आया ये भी नहीं पता चला।
हम्म।
यानी यही अपनी बैंकों से लोन दे रहे हैं, लोन देने के बाद कह रहे हैं कि हम बेच रहे हैं, उसी से इसको खरीद लो। ये ये कैसी मजाक है, है? कहाँ है बताओ? <laughs>
ਵਾਕਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਜਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ।
जी।
ਹਾਂ।
तो क्या हम भारत के लोग संविधान को बनाते तो ऐसा बनाते?
ऐसा बना सकते थे?
ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੋਸ਼ੀ ਹੈ?
नहीं, संविधान दोषी नहीं है। मैंने आपको शुरू में बताया कि जब भारत की संविधान सभा का गठन हुआ तो वो सीमित मताधिकार के आधार पर हुआ। जब सीमित मताधिकार के आधार पर संविधान का गठन हुआ तो उसमें वोटिंग राइट विशेष प्रकार के लोगों को था, जो टैक्स पेयर थे, जिनके पास इमूवेबल प्रॉपर्टी थी और जो कम से कम हाई स्कूल तक पढ़े लिखे।
ਤੁਹਾਡੇ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਨਿੱਜੀਕਰਨ ਉਦੋਂ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ?
हाँ, वो तो संविधान बना उसी में निजीकरण की व्यवस्था है शुरू में।